त्रिपाठी जी, स्वागत आपका। न नेता तय हुआ, न कोऑर्डिनेटर तय हुआ, न सीट शेयरिंग तय हुई, न सीटें चिन्हित की गई। खाया पिया, हाथ धोया, मुंह पोछा, चल दिए। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा सामना में लिखा हुआ है।
ब्रजेश, हाँ ब्रजेश जी, मैं आपको थोड़ा सा भारतीय राजनीति में पीछे ले चलना चाहता हूँ। आप तो वरिष्ठ पत्रकार रहे हैं। जब इंदिरा गांधी का जलजला था उस समय आपने देखा था कि India is Indira, Indira is India, उस समय कहा जाता था। और हम लोग बहुत शिद्दत के साथ, नहीं नहीं सुनिए, हम लोग बड़ी शिद्दत के साथ उनको हटाना चाहते थे।
सुना था सर, मेरा तो जन्म नहीं हुआ था।
जितने समाजवादी सोच के लोग थे, इवन आपके आरएलडी के जो हमारे प्रमुख नेता रहे हैं, सारे लोग देश के चाहते थे कि हम किसी तरीके से इंदिरा गांधी को शिकस्त दें, लेकिन नहीं दे पाए। और जब वो बेलगाम हो गया लोकतंत्र, जब देश में इमरजेंसी लागू हो गया, तो इमरजेंसी के बाद जितने लोग विपक्ष के लोग थे सब एक पायदान पे, एक पेड़ पे, जैसे बरसात में जब मेढक है, सांप है, सब एक जगह पहुंच जाते हैं, उसी तरीके से सारे लोग इकट्ठा होकर के, और तब सब लोग एक, नहीं सब सारे लोग इकट्ठा।
कैसी बात करते हो सर, मेढक और सांप कह रहे हो तो अब मैं कह दूंगा तो फिर आप कहोगे देखो आप बात पकड़। ऐसे मत कहो सर, लीडर्स हैं वो सांप मेढक थोड़ी हैं सर।
ब्रजेश जी, नहीं मैं कह रहा हूं कि ब्रजेश जी उस समय सारे लोग एक पेड़ पे आ जाते हैं, इसलिए इस समय संकट है। 141 सांसदों को जो निकाला गया संसद से, उनको बहिष्कृत किया गया है। तो एक बड़ा चैलेंज है जो भारतीय राजनीति के जो विपक्ष में रोज राजनीति कर रहे हैं।
अरे वो बंगाल वालों ने खड़गे जी का नाम प्रपोज कर दिया आज तो नीतीश जी के लिए तो बड़ी चर्चा है कि थोड़ा अपसेट है।
देखिए अभी खड़गे जी का, देखिए खड़गे जी का नाम आया है, हम उसका स्वागत करते हैं, लेकिन अभी तो खड़गे जी ने खुद ही आज कहा कि पहले हम जीत के तो आए, सांसद तय करेंगे, हमारे यहाँ लोकतांत्रिक प्रक्रिया होगी, जो लोग तय कर देंगे उसको माना जाएगा।
ये अलायंस के लोग थोड़ा देर से लेट करते हैं डिसीजन लेने में, अगर त्वरित निर्णय करें तो थोड़ा आप लोग की आसानी होगी।
देखिए ब्रजेश जी, जनता पार्टी बाद में बड़ी थी, लोग जीत करके आ गए थे। वो दौर भी हमने देखा है, इसी विश्वविद्यालय का मैं छात्र हूँ।
सर न वो दौर है, न वो लोग हैं, न वैसी राजनीति है।
वो देखिए ब्रजेश जी, समय और परिस्थितियां बनाती हैं। ये कभी हम लोग सोच नहीं सकते थे। मैं इसी विश्वविद्यालय का छात्र था तो कभी यहाँ इमरजेंसी के अलावा इमरजेंसी लोगों को गुणगान करते थे, और उसके बाद क्या हुआ, सत्ता का पलट हुआ और इमरजेंसी खत्म, और हम लोग सत्ता में आए।
तो भाग्य के सहारे हो सर आप
और दूसरा सवाल मैं कहना चाहता हूं ब्रजेश जी, आपके चैनल के माध्यम से, 89 में आपने क्या देखा?
जी।
415 सीटें थी कांग्रेस की, 415 सीटों को ब्रेक लगाने के लिए उसमें आपने देखा ही, या उस दौर को भी देखा। तो ऐसा मत कहिए, अभी इंडिया गठबंधन के पास 38% वोट है।
अभी प्रायोरिटी क्या है कि नेता ढूंढ लिया जाए और सीट तय कर ली जाए।
ब्रजेश जी, नेता तो तय हो जाएगा, क्योंकि ये सवाल जनता के बीच का है, छात्रों के बीच का है, नौजवानों के बीच का है, किसानों के बीच का है।
Thank you.
इस पे हमारा मुद्दे पे हम चुनाव लड़के आएंगे।
All right Arun, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? शायद अरुण राजभर तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंच पा रही है, मैं उनसे वापस कांटेक्ट करने की कोशिश करूंगा।
नो।